Hello friends, welcome to our YouTube channel Astrology Tips Hindi में। आज की वीडियो 30 अप्रैल 2022 अमावस्या के दिन ही भारी सूर्य ग्रहण, जाने कैसे करें पूजा और व्रत। हिंदू धर्म में Amavasya Tithi का एक विशेष महत्व माना जाता है। मान्यताओं के अनुसार Amavasya Tithi को धर्म, कर्म, स्नान, दान और पितरों के तर्पण के लिए बहुत ही शुभ माना जाता है। साल 2022 में शनिचरी अमावस्या 30 अप्रैल दिन शनिवार के दिन पड़ रही है। 30 अप्रैल को अमावस्या के साथ ही सूर्य ग्रहण भी लग रहा है। बता दें कि 30 अप्रैल को लगने वाला सूर्य ग्रहण इस साल का पहला सूर्य ग्रहण है। सूर्य ग्रहण के दिन कोई भी शुभ कार्य और पूजा पाठ आदि कार्य करने वर्जित माने गए हैं। अब कई लोगों के मन में ये सवाल होगा कि सूर्य ग्रहण के दौरान अमावस्या व्रत की पूजा या उपवास कैसे रखें, तो आपको इन सवालों के जवाब आज इस वीडियो में मिल जाएंगे। इससे पहले अगर आपने हमारा चैनल Astrology Tips Hindi में सब्सक्राइब नहीं किया है तो आज ही सब्सक्राइब करें, जिससे आपको हमारी वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले मिले। साथ ही बेल आइकन को भी जरूर क्लिक करें। तो चलिए अब वीडियो स्टार्ट करते हैं। बता दें कि 30 अप्रैल को लगने वाला साल का पहला सूर्य ग्रहण हमारे देश में नहीं दिखाई देगा। भारत में इस ग्रहण को पूर्ण सूर्य ग्रहण नहीं माना जा रहा। इस बार लगने वाला साल का पहला सूर्य ग्रहण आंशिक है, इसलिए इसमें सूता काल भी मान्य नहीं होगा। इसलिए इस दिन सभी कार्य यथावत चलते रहेंगे। ऐसे में आप अमावस्या व्रत और उपवास रख सकते हैं। जानते हैं क्यों खास है शनिचरी अमावस्या? धार्मिक शास्त्रों में शनिचरी अमावस्या तिथि का बहुत बड़ा महत्व बताया गया है। मान्यताओं के अनुसार शनिचरी अमावस्या के दिन शनि उपासना करने से शनि की पीड़ा से मुक्ति मिलती है, साथ ही धन और नौकरी से संबंधित समस्याओं से भी छुटकारा मिलता है। इसके अलावा शनिचरी अमावस्या का व्रत रखने से घर में शांति और समृद्धि आती है, साथ ही व्यक्ति द्वारा जाने अनजाने में किए गए पाप दूर होते हैं। बात करते हैं शनिचरी अमावस्या व्रत की तिथि और शुभ मुहूर्त के बारे में। 2022 में शनिचरी अमावस्या 30 अप्रैल दिन शनिवार के दिन पड़ रही है। Amavasya Tithi का आरंभ होगा 29 अप्रैल को देर रात्रि बारह बजकर सत्तावन मिनट से। Amavasya Tithi का समापन होगा 30 अप्रैल दिन शनिवार देर रात एक बजकर सत्तावन मिनट पर। बात करते हैं शनि अमावस्या व्रत की विधि के बारे में। वे जातक जो शनि अमावस्या का व्रत रखते हैं या रखना चाहते हैं, वे ब्रह्म मुहूर्त में उठकर स्नान आदि कर लें और पहले पूरे घर की अच्छे से साफ सफाई करें। मान्यता है कि इस दिन पवित्र नदी, जलाशय या फिर कुंड आदि में स्नान करना काफी शुभ होता है। आप चाहे तो घर पर ही नहाने के पानी में गंगा जल मिलाकर स्नान कर सकते हैं। इससे पवित्र नदी में स्नान के बराबर का ही फल प्राप्त होता है। स्नान आदि के बाद भगवान जी का ध्यान करें। सूर्योदय के समय भगवान सूर्यदेव को जल का अर्घ्य दें। इसके बाद अपने पितरों का स्मरण कर व्रत रखें। शनि अमावस्या के दिन आप किसी शनि मंदिर में जाकर शनिदेव की पूजा करें। साथ ही उन्हें काला या नीला वस्त्र, नीले फूल, काला तिल, सरसों का तेल आदि चढ़ाएं। इस दिन दान दक्षिणा का भी काफी महत्व होता है, इसलिए इस दिन किसी गरीब या जरूरतमंद व्यक्ति को छाता, उड़द की दाल, काले तिल, सरसों का तेल, शनि चालीसा आदि का दान करें। इस दिन पूजा के दौरान शनिदेव के मंत्रों का भी जाप अवश्य करें। ऐसा करने से शनिदेव की कृपा आप पर बनी रहेगी। फ्रेंड्स, अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो ये वीडियो अपने दोस्तों से शेयर करें और अपने विचार हमसे कमेंट बॉक्स में जरूर शेयर करें। आगे की ऐसी ही लेटेस्ट वीडियो के लिए आज ही Astrology Tips Hindi में चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you.